कोशन नमबर एक लड़कियों को गोलगप्पे पसंद क्यों होता है या पसंद कमिल अंसारी ने उत्तरपदेश से पूचा है दसल लड़कियों को गोलगप्पे बहुत पसंद होता है खटे में लड़कियों की जान बसती है लेकिन है लड़कियों को गोलगप्पे पसंद न कि जीप के गुलाम लड़के भी उतने ही होते हैं जितने की लड़कियां होती हैं दरसर पेगनेंसी के समय महिलाओ को चटपटी चीजों को खाने का मन करता है इसलिए महिलाओ पापड़ी गोलगप्पे और चटनी जादा खाती है महिलाओ के पेडियस के समय आने से पहले पसंगुरदीप ने गुजरास से पूचा है दसत तास के खेल की उपती चीन में हुई मानी जाती है जिसका बाद में अरव यूरोप में पचारों पसार हुआ ऐसा कहा चाता है कि तास के बावन पत्ते साल के बावन हफतों को दसाते हैं इसमें चार्ज सूट या सैट होते जो चार्जीतों को दसाते हैं अगर हम तास के उपरी लिखी हुई सभी गर्णाओं का जोड़ करें तो 364 आता है अगर इसमें एक जोकर जोड़े तो 365 दिन और दो जोकर जोड़े तो 365 दिन यानि की एक साल इस तरीके को तास की रचना कैसे हुई इसका अधार माना जाता ह कोशन नमबर तीन हातों की हतेली में पसीना क्यों नहीं आता है यह पसर अंजना ने लुद्याने से पूछा है दरसा समाने दे शरी के कुछ खास अंगों में अधिक पसीना आता है लेकि हतेली और तल्वों में बहुत कम लोगों को पसीना आता है इसका कारण यह है कि हतेल पसीन आना हमें कई बीमारियों की ओस अंकीत करता है हतेलियों में जादब पसीना आना हमारे शरीर के लिए नुकसादायक थाहबित हो सकता है आपको यहाँ भी बता दे कि गर्मियों के मौस defending शरीर से पसीना आणा अच्छा है यह हमारी तुचा को साफ रखता है लेकिन जरुष से ज़्यादा पसीना आना हमारे शरीर में कई बीमारियों को पैदा कर सकता है हतेलियों में बहुत ज़्यादा पसीना आने के कई कारण हो सकता है जैसे की लो बिलड प्रिसर, तनाववे, हाईपर हाईड्रोसिन का शिकार होना हाले कि 90-35 मामले हाइपर हाइड्रोसिंग के ही होते है यह एक तरह की समानने बिमारी है इससे बचने के लिए हमें सूती वस्तरों का इस्तमाल करना चाहिए हमें यह भी ध्यान रगना चाहिए कि जब हम बाहर होता है हमारे पै दिन बज जूते और मोजो से पैक रहता है ऐसे में पैरों से लगतार पसीना आता रहता है इससे बचने के लिए हमें थोड़ी धोड़ी देर के लिए पैरों को जूतों से बाहर निकाल लेना चाहिए इससे पसीना कम आएगा और शरीर में बैक्टरिया नहीं पनप पाएंगे कोशन नमबर चार इनसान गाली क्यों देता यह पसंद सैफ ने मिरट से पूचा है दसल यह बात सही है कि कुछ व्यक्ति हर बात पर गाली देने की कोशिस करते है यह उनके सोभाविक सोभाव को दसाता तथा उनके मांसी संतुलन को इस पसूप से दिखाता है इससे यह भी पता चलता है कि उनकी आदेते किस तरह की है तथा वह अपने सारे संतुलन को भी खो देता है जिससे उसके आने वाली पीड़ी पर बहुत बुरा प्रवा पड़ता है मज़े की बात तो यह है कि इस तरह की भासक का परियोग लड़कों के सासा लड़किया भी तरती मिल जाती है यह एक ऐसी मानसिकता है जो दसाती है कि आज के इस आदुरिक यूग में लड़किया अपने को लड़कों के बरावा दशाने के लिए हर संबब कोशिश कर रही है उसके लिए चाहे अबध वासक का परियोगी क्यों न करना पड़े दसक गालित देने का मकसद होता है सामने वाले के मन को पिड़ा देना उसके हृद्यों को दुखाना गालियों में प्राए मनुस्य की तुलना अन्ने जीवों से की जाती है जैसे गदा, उत्ता, उल्लू, आस्तीन का साप आदी या फिर नकारात्मक सब्दों का परियोग होता है जैसे नलायक, हरामकोर, मुर्ख, आदी या फिर मा बेहनों के परति अफशद कहा जाता है पर गाली सुनकर यदि हम कोई परति क्रिया नहीं देते, उत्तेजित या उदेलित नहीं होते तो यह हमारी जीते हैं, कई लोग उसे काया तक कहेंगे, पर जब तक संबभ हो, मौन रहना ही उचित होता है कोशन नमबर पाच, आती के समय ताली क्यों बजाता है, यह पसंद लखन ने राची से पूचा है दसर हम किसी भी मंदिर में आती के समय सभी को ताली बजाते देखते हैं और खुद भी ताली बजाना सुरू कर देते हैं ऐसे कई मोके होते हैं जब ताली बजाई जाती है किसी समारों में, स्कूल में, गर में, आदी, इस्तानों पर जब भी कोई खुसी या उस्सा वाली बात होती है हम उसका ताली बजा कर अभिनंदर करते हैं। सारे हतेलियों में शरीख के अन्य अंगों की नसौ के बिंदू होता है जिने एक्युि प्रेसर बिंदू कहता है growing T поз में बाएं हाथ की हतेली पर दाएं हाथ की चारों उंगलियों को एक साथ तेज दवाब के साथ इस परकार मारा जाता है कि दवाब पूरा हो और अवाज अच्छी आए इस परकाई की ताली से बाए हतेली के फैपडे, लीवर, पिताशाय, गुर्दे, छोटी आत वे बड़ी आत तथा, दाए हाथ की उंगली के साइनस के दवा बिंदू दपते हैं इस से उन अंगों तक खून का परवात करिव होने लगता है इस तरह की ताली को जब तक बजाना चाहिए जब तक की हतेली लाल ना हो जाए इस परकाई की ताली बजाने से कबज, एसिडिटी, मूत्र, संक्रमा, खून की कमी वे स्वास लेने में तकलीव जैसे रोगों में भी लाब पहुशता है कोशन नमबर 6 लड़का या लड़की कैसे पैदा होता है यह पसंद आनन कुमान ने लखनों से पूचा है दसल विग्यान के मताबिद लड़के या लड़की का जनम X और Y क्रोमोसोन पर नहीं बगता है क्रोमोसोन एक तरह का DNA अणू होता है महिलाओं में X क्रोमोसोन होता है जबकि पूचों के अंदर X और Y दोनों ही तरह के क्रोमोसोन होता है पुरुस और महीला के संबोग के बद जब वीडिय महीला के अंदर जाता है तब यदि महीला के X क्रोमोसोन से पुरुस का X क्रोमोसोन मिलता है तो इस मिलन से लड़की का जनम होता है इसी तरह महिलाव के S क्रोमोसोन से जब पुरूस के Y क्रोमोसोन मिलता है तो इससे लड़के का जनम होता है यह परक्रिया प्राकतिक रूप से होती है कोई भी किसी भी तरीके से इसको अपने अनुसा तै नहीं कर सकता कोईशन नमबर साथ मदाना ताकत बढ़ाने वाली दवाईयों के क्या नुकसान है यह परसंट दलीप ने रायस्तान से पूछा है दरसर मदाना ताकत बढ़ाने की दवाई के दावों का बहुत बड़ा बजार है इन दावों में सच्चाई से ज़्यादा जूट का जंजाल है मेडिकल स्टोर पर अलग अलग नामों से मिलने वाली दवाईों कास्तमा लोग धड़के से कर रहे हैं मदाना तागत के नाम पर लोग बिना सोचे समझे खाये जा रहे हैं इसमें हर उमर के लोग शामिल है बीस से पच्चिस साल के युबावी इस दावों में फसकत दवाईों का सेवन कर रहे हैं बजार में आयुर्वेदिक और अंग्रेजी दोनों परकायकी दवाईों के तमाम उत्पाद उपलब्द है बेसे सेग्यों की माने तो इस परकायकी दवाईों का सेवन कुछ खास आयू वर्क के लोगों के लिए ही हैं दसर सरदर इरेक्टाइल डिक्सफंक्शन दवाव के सबसे आम दुस परणाम होता है नाइट्रिक अकसाइड के बड़े हुए इस त democr के परवाव में अचानक परिवतन शृदर का कारण बनता है यह दुस परवाव इरेक्टाइल डिक्सफंक्शन की दवाईयों के सबी परकार के साथ आम है इरेक्टाइल डिक्सफंक्शन की दवा पाचन तंद के दुस्परणाम का कारण हो सकती है नाइट्रिक ऑक्साइड में विर्दी से कुछ फूसों को चक्कर आ सकते है इरेक्टाइल डिक्सफंक्शन दवाओं के कारण होने वाला चक्कर आम तोर पर हल्का होता है हालगि किसी भी चक्कर में रोज मर्रा की गती विडियो के दोरां असुविदा हो सकती है कई मामलों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन दवाओ से चक्कर आना भेहुसी का कारण बन गया है जो एक गंभी स्वास्ते मुद्धा बन सकता है erectile dysfunction दवाय आपको चीजों को देखने के तरीकों को बदल सकती है यानि vision loss की समस्या हो सकती है कुछ लोगों को erectile dysfunction की दवाय लेने के दोरान उनके पूरे शरीम मास पेस्वियम अदर्द होने लगता है कोशन नमर 8 भारत में satellite phone band क्यों है यह पसंद राजीम ने दिल्ली से पूछा है दसर सैटलाइट फोन या सैट फोन ऐसम मुवाइल फोन होता है जो लेंड लाइड या सेलूर टावरों के बज़ाए उबगरों से सिग्नलर पराप करता है सैट फोन्स का फाइदा यह है कि वह किसी भी इस्तान से phone call कर सकता है चाहे वह सहारा मौस्तर हो या फिर एवरेस की चोटी या फिर अफरीका के कोई घना जंगल मतलब यह जमीन हवा या पानी में कहीं भी संकेत पकड़ सकता है सैट फोन का नुकसान बाच्चीत में आने वाली अरचन के रूप में होता है क्योंकि सिग्नल को उबगरे तक पहुचने और लोट कर आने में समय लगता है इसके अलावा सैटलेट के जरिये इस्तमाल होने वाला खर्चवी सैलूरर फोनों की अपिक्सा कहीं अधिक होता है हाला कि यह कमीया सैट फोन के फाइदों के सामने छोटी साबित होती है दसल किसी आपदा की सूरत में यह दुनिया के दूर दराज इलाकों में ऐसे समय संपग साथ सकता है जब अन्य संजा सादन जवाब दे जाता है शोट करता गुमकर और फोजी इसके सारे अपने परिजनों के संपग में रहते है लेकिन सभी देशों के सैटफोन के बारे में अलग-अलग कानून है भारत में सैटफोन हासिल करने के लिए विशेश कानून है तीन कंपनिया इरिडियम, गलोव स्टार और थराया सैटफोन सेवाई देती है इसमें इरिडियम की सेवा पूरी दुनिया में गलोव स्टार 38-35 हिस्से और थराया की सेवा भारत एशिया के अन्ने हिस्सों अफरीका पश्यमी एशिया और यूरोप में हैं दसल भारत में सैटलाइट फोन ले जाने पर पतिबन है इसके लिए आपको जीती रिवाजों की आतंगवादी गतिवीदियो के कारण हमेसा संदे के दाइने में रखा जा सकता है लेकि समचार पत्रों में अक्सर यह बताया जाता है कि सैटलाइट फोन के साथ विदेसी के अलावा उन्हें एक तरफ सेवा के रूपे भी अप्यों किया जाता है जिसमें संक्यat को एक तरफ से दूसरे विक्तिकों चैतावनी के रूपे बेज़ा जा सकता है हाल के दिनों में 12 सरकान ने एक पस्ताव रखा है कि मित्र देसों से आने वाले प्रेटों को सैटेलाइट फोन रखने की अनुमती दी जाने चाहिए ताकि हमारा प्रेटर न बढ़ सके लेकिन सुरक्सा कारणों से इस पस्ताव को खारिज कर दिया गया है तो दोस्तों आज हमने आपके द्वारा पूछे जाने वाले पशनों को उत्ताव देने की पूरी कोशिस की है अगर आप भी हमसे कोई पसंद पूछना चाहता है तो कमेट्स बॉक्स में लिक कर पूछ सकते हैं हम उसको उत्ताव देने की पूरी कोशिस करेंगे और हाद दोस्तों आपके द्वारा काफी सारे पसंद पूछे जाते हैं जिनका जवाब देना हमाले लिए संबम नहीं है उसके लिए हम आपसे माफ़ी चाहते हैं अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक करें कमेंट्स करें जाय स्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सबस्काइब जरू करें नमस्का दोस्तों